आज हम सीखेंगे एक्सिल के अंदर हमारे पास एक फॉर्मूला होता है जिसका नाम है पी एम टी इसकी फॉल फॉर्म अगर मैं आपको बता हूं कि इसकी फॉल फॉर्म होती है हमारे पास पेमेंट ठीक है इस फॉर्मूला को समझने के लिए इस फ्रंक्षन को समझने के लिए मैंने आप एक शीट तयार किया है एहमद Όlt Qi की शॉप है जो के मुटलिफ आईटम्स यह किस्तों पर देते हैं लीस पर देते हैं मतलब जो आप अपने आपके पास आईटम्स वगए अगर आप परचियश करने चाहें तीक है अगर आप अट टाइम नहीं ले सकते तो आप किया है तो इसी तरह हमारे पास यहां पर एक पर एक आईट का मतलब जब उसने जब भी कोई भी बंदा यहां पे लेने गया है इसकी एक्ष्वल अमांट कितनी है 50,000 उसमें से 10,000 उसने उसी वक्त भुक करवाते वक्त उसने 10,000 दे दिये ठीक है मतलब इनिशल जो पेमेंट होती है उसे हम डाउन पेमेंट करते हैं ठीक है उसने यहां मारकप का मतलब कि जो एहमद इलेक्ट्रोनिक्स वाल है ठीक है यह 8% उपर इस टीवी की जो एक्ष्वल कीमत है उसका 8% यह उपर आप से लेंगे पैसे लेंगे ठीक है पॉर इग्जैम्पल अगर 50,000 कम 8% निकालें तो किस तरह से निकलेगा इस इक्वल टू यह 50,000 वाल टीवी की एक्ष्वल कीमत है 50,000 लेकिन आप सी जो एलेक्ट्रोनिक्स वाले है ठीक है वह आपको देंगे 54,000 का ठीक है तो यह उसका परसेंट है अचा हर आइटम का यह जो मारकप होता है यह अलग तरह से मतलब डिसाइड करते है मतलब डिफरेंट होता है ठीक है मतलब से टीवी परचेस करता है ठीक है किस्तों पे उसकी एक्ष्वल अमाउं 54 अब यह मारकप मिला के तो उसका मंतली प्लैन क्या बनता है ठीक है मतलब तीन साल तक कितने पैसे वो देगा उसके बाद जाके उसका यह जो आइटम है यह उसका अपना हो जाएड़ है तो इसके जाएड़ हो और यह सालाना वैल्यू रिटर्न करता है ठीक है मतलब एक साल की मतलब यहां पे यह जो टीवी ना रिटर्न करता है लेकिन हमें मंथली प्लैन बनाना जायू है तो हम यहां पे एस फॉर्मिले के अंदर कुछ चेजिंग्ज करेंगे तो वह देखें रेट में हम सबसे पहले करेंगे मार्क अब को तक पित इसके बाद डिवाइट करा रहा हूँ हमारे में हमारे पास एक मत में मोनल्छडे और हम क्लाइज निकाल रहे हैं इसलिए में आंड ओ ठीक है फिर कॉमा फिर एंड पर में हम नंबर ओफ यह वाला चैल सेलेक करेंगे ठीक है और इसको भी मैं मुल्टिप्लाइ कर रहा हूंगा अब 12 के साथ ठीक है क्योंकि हमारे पास एक साल के अंदर 12 महीने हो तो मैंने इसको मुल्टिप्लाइ कर वाय है यहां से 12 के साथ ठीक है फिर उसके बाद कॉमा अब आगें पीवी पीवी स्टैंस फॉर प्रेजेंट वैल्यू ठीक है तो प्रेजेंट वैल्यू के अंदर मैं पहले अमाउंट वाला सेल सेलेक करूँगा ठीक है फिप्टी थाउजन और इसको मैं माइनस करवा दूँगा ड अमाउंट मेंसे हमने 10,000 माइनस कर तो 50,000 मेंसे अगर मैं माइनस करो 10,000 तो हमारे पास बचेंगे 40,000 ठीक है 44,000 क्योंकि यह आपके पास यह भी एड होंगे 4,000 ठीक है फिर उसके बाद 44,000 मेंसे आपका मथली प्लान निकलेगा ठीक है तो अब अगर मैं यहां पर ब्रैक मैं आता हूं यह देखे नंबर का एक सेक्शन है हमारे पास रूम टैप के अंदर मैं यहां पर आके कॉमा पे क्लिक करता हूं तो देखें अब यह हमारे पास रूपीज में आ रही है ठीक है अगर आपको डॉलर में चाहिए तो आप इसको चूज नहीं करेंगे ठीक है तो इसको हर मत पे करना है ठीक है कब तक तीन साल तक करेगा तो इसको जो 44,000 बचे थे ठीक है वो इसको पूरे हो जाएंगे और TV उसका अपना हो जाएगा ठीक है अचा मैंने अभी बताया कि PMT हमारे पास yearly plan बना के देता है ठीक है लेकिन हमने इसको जब divide कर वाया था यहां पे इसके rate को और इसके जो एन पर था number of year इसको multiply कर रवायता 12 के साथ अगर मैं यहां से यह हटा दूँ ठीक है और यहां पे जो मैंने multiply किया है simple इसको अब अगर मैं यहां पर enter करता हूं ठीक है और इसको मैं कॉमा में convert कर देता हूं और यहां पे इसको drag भी कर देता हूं ठीक है तो अब देखें यह अब हमने एक साल का बता रहा है ठीक है इसको मतलब कि हमें एक साल में कितने पैसे देना है सही मतलब 3 साल का हमारे पास plan कर रहा पर बाकिए सारे भी साल के इसाब से return हो रहा है रहा रहा तो आप उसी तरह मैं Ctrl Z करके एक स्टेप पीछे जाता हूं ठीक है तो देखें आपको अगर मंत्ली प्लैन निकालना है तो आप यहां पर इस तरह से कुछ फॉर्मुले में चीन देंगा है थैंक्यू गाइस उमीद है आपको समझ आया होगा कोई कोशन हो तो आप इस वीडियो के कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं थैंक्यू